सो हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनका height growth नहीं हो रहा है। एंड मैं आज आपको कुछ रीजंस बताने वाला हूं जिसके वजह से तुम्हारा height growth 100% नहीं हो रहा है। देखो, हर किसी का एक जेनेटिक पोटेंशियल height होता है। अगर तुम सोच रहे हो कि तुम्हारा पेरेंट्स का height कम है तो तुम्हारा भी कम होगा, ये सबसे बड़ा मिस्टेक है एंड सबसे बड़ा कंफ्यूजन है। नहीं, तुम अपना पेरेंट्स से लंबा हो सकते हो। हमारा height वही होता है जो हमारा कल्चर होता है, तो हम अपना कल्चर को फॉलो करते हैं। एंड इंडियन कल्चर में कुछ मिस्टेक्स है, बड़ा बड़ा मिस्टेक्स है जिसको हम रेगुलर बेसिस पे करते हैं। हमारा पेरेंट्स ने भी किया है एंड हम किनको फॉलो करते हैं? अपना पेरेंट्स को। अगर वो मिस्टेक्स कर रहे हैं रेगुलरली तो आप तो उनको देखकर सीखते हो, तो फिर क्या होगा, आपके साथ भी वही होगा। आप अदर कंट्रीज देखो, उनका एक अपना कल्चर है तो वो उसी कल्चर के हिसाब से चलते हैं एंड वहां पर मैक्सिमम लोगों का height देखो। तो हमारा कल्चर में कुछ डिफेक्ट है जिसको सही करना होगा एंड डिफेक्ट हमने कर लिया है, हमारे पूर्वज ने उसको किया नहीं था, डिफेक्ट हमने कर लिया है जिसके वजह से ये सब फेस करना पड़ रहा है, तुम्हारा height नहीं बढ़ रहा है। एंड अगर इस चीज को कंट्रोल नहीं किया गया तो कल दिन जाके तुम्हारा बच्चा का भी height कम होगा, ठीक है। तो काइंडली वीडियो को एंड तक देखना। एंड अगर इस चैनल में न्यू हो तो एक चीज कहना चाहता हूं, ये चैनल स्पेशली height growth के लिए है। अगर height बढ़ाना है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। एंड साथ ही साथ मैं height बढ़ाने के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूं। जिनको भी height बढ़ाना है, मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है तो मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करें। यहां पर आपको मेल आईडी दिख रहा है। सबसे बड़ा फायदा है कि आप मेरा गाइडेंस में रहेंगे। ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है थ्रू व्हाट्सएप चैट फैसिलिटी। तो सबसे पहले आपको मैसेज करना है कि सर मुझे पर्सनल ट्रेनिंग चाहिए, मैं उसके बाद आपको एक टेम्पलेट भेजूंगा, उसको पढ़ना एंड उसके बाद आप ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हो। वहां पे हर एक चीज लिखा रहता है जिसको आपको पढ़ के समझ लेना है, फिर आप ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हो इजीली, ठीक है। एकदम सिंपल सा चीज है। एंड फायदा क्या है, आप मेरे गाइडेंस पर रहोगे, आपको डाइट प्लान, वर्कआउट प्लान दिया जाएगा, क्या करना है, नहीं करना है, क्या चेंजेस करना है, क्या हटाना घटाना है, हर एक चीज आप मेरे अंडर करोगे। खुद से करने जाओगे तो गलती करोगे, 100% श्योर आप गलती करेंगे, आप प्रॉपर नहीं करेंगे। इस, इसीलिए टीचर की जरूरत पड़ता है जो आपको प्रॉपर गाइड कर सके। तो उसके लिए आप मेल आईडी पे जरूर कांटेक्ट करें अगर आपको height बढ़ाने के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है। साथ ही साथ इस ट्रेनिंग का फायदा ये कि आपका हेल्थ भी अच्छा होगा एंड आप अपने हेल्थ से बहुत ज़्यादा खुश रहोगे। पहला रीजन height न बढ़ने का ये है कि आपको जितना जरूरत है आप उतना खा नहीं रहे हो, ठीक है। जितना जरूरत है उतना आप खा नहीं रहे हो। अगर आपको डेली 150 ग्राम प्रोटीन चाहिए तो 150 ग्राम प्रोटीन के लिए तो आपको खाना पड़ेगा। अगर आपको डेली 2500 कैलोरीज चाहिए ग्रो करने के लिए तो आपको उतना कैलोरीज खाना पड़ेगा। कैलोरीज कहाँ पर रहता है? फूड्स में। अगर आप रोटी खा रहे हैं उसमें कैलोरीज है, अगर आप चावल खा रहे हैं उसमें कैलोरीज है। तो आपको कैलकुलेट करना कि आप कितना चावल खा रहे हैं, उसमें कितना कैलोरीज है, आपको कितना कैलोरीज चाहिए ग्रो करने के लिए। एंड अगर ये सब पता नहीं है तो सबसे पहले ट्रेनिंग ज्वाइन करो, अपना टाइम लॉस बिल्कुल भी मत करो, ठीक है। तुमको कितना गुड फैट्स लेना है, कितना बॉडी को विटामिन चाहिए, कितना पानी चाहिए, कितना क्या चाहिए, ठीक है, तो तुमको उसके लिए खाना पड़ेगा, बॉडी को कितना फाइबर चाहिए। तो हर एक फंक्शन बॉडी में अलग-अलग फंक्शन हो रहा है हमारा, ठीक है, तो हर एक फंक्शन को कंट्रोल करने के लिए तुमको खाना पड़ेगा, बॉडी को न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगर न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड नहीं करोगे तो अंदर में गड़बड़ी होगा, बॉडी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाएगा, फिर तुम्हारा ग्रोथ प्रॉपर हो नहीं पाएगा। उसके बाद नेक्स्ट रीजन क्या है, प्रोटीन का डिफिशियंसी होना। मेरा जब height growth नहीं हो रहा था तो यार सबसे बड़ा जो रीजन था प्रोटीन। मैं अपना डाइट में प्रोटीन लेता ही नहीं था। डेली मेरा बॉडी को कितना प्रोटीन मिलता था जानते हो? वही 10 ग्राम, 5 ग्राम, 15 ग्राम, 20 ग्राम, ज़्यादा से ज़्यादा महीना में एक बार 20 ग्राम। तो जहां 150 ग्राम प्रोटीन चाहिए एंड मैं 10 ग्राम अगर प्रोटीन लूंगा तो height कहां से ग्रोथ होगा? And I am 100% sure आपके साथ भी ये हो रहा है, आप अपना डाइट में प्रोटीन नहीं ले रहे हैं, तो डाइट में ज़्यादा प्रोटीन इंटेक करना स्टार्ट करो, तुमको रिजल्ट्स दिखेगा, बट 2 दिनों में नहीं यार, टाइम देना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट रीजन क्या है, calcium and vitamin D three का डिफिशियंसी होना। अगर तुम्हारा डाइट में कैल्शियम रिच फूड्स नहीं है, तुम एनफ सनलाइट नहीं लेते हो, तो ये 100% श्योर है कि तुम्हारा बॉडी में calcium and vitamin D three का डिफिशियंसी रहेगा। उससे तुम्हारा बोन्स वीक पड़ेगा एंड तुम्हारा height growth सही तरीके से नहीं होगा। तो तुमको कैल्शियम रिच फूड्स ऐड करना अपना डाइट में, जैसे कि जितना भी डेयरी प्रोडक्ट्स है, अंडा है, ठीक है, मशरूम है, इन चीज़ों को ऐड करो अपना डाइट में। एंड विटामिन डी थ्री कहाँ से मिलेगा? सनलाइट से। तो अर्ली मॉर्निंग धूप में यार एक्सरसाइज करना स्टार्ट करो, वॉक करो, देखना विटामिन डी थ्री का कमी कभी भी नहीं होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट रीजन है, बहुत ही बड़ा रीजन है, आजकल यार हमारा लाइफ में ना बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस है, बहुत ही ज्यादा। स्कूल का प्रेशर, जॉब का प्रेशर, पेरेंट्स का प्रेशर, यार लव का प्रेशर, दुनिया का प्रेशर, पैसा का प्रेशर, कुछ चीज जैसे आपको वही प्रोटीन परचेज करना है, यार पैसा नहीं है, प्रेशर आ गया, एग्जाम आ रहा है उसका प्रेशर, लव का टेंशन, हर चीज का टेंशन, पेरेंट्स उल्टा ऊपर और प्रेशर डालते हैं, स्कूल के टीचर्स और प्रेशर डालते हैं, मतलब यार हमारा ब्रेन प्रेशर कुकर बन चुका है। तो जब इतना ब्रेन के ऊपर स्ट्रेस रहेगा, तुम्हारा बॉडी स्ट्रेस हार्मोन रिलीज करेगा, ग्रोथ हार्मोन कम रिलीज करेगा, height कहां से बढ़ेगा, ठीक है, तुम्हारा ग्रोथ होगा ही नहीं अच्छे तरीके से। उसके बाद जो नेक्स्ट रीजन है, तुम सोते कम हो, फोन ज्यादा यूज करते हो, ज्यादा सोना स्टार्ट करो, 8 घंटे का स्लीप बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रोथ में बहुत ज्यादा डिफरेंस आएगा। जो जो चीज बता रहा हूं उसको करना स्टार्ट करो, ग्रोथ में बहुत ही ज्यादा डिफरेंस आएगा। इन चीजों को मैंने किया है, आप भी करो, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट रीजन है, दैट इज वेट ट्रेनिंग करना स्टार्ट करो। वेट ट्रेनिंग, जिम जाओ, जिम जाके दबा के वेट ट्रेनिंग करो, लेकिन ज्यादा हैवी वेट उठाना नहीं है। अगर हैवी वेट उठाओगे तुम्हारा टेक्निक खराब होगा। जिम जाओ, सबसे पहले टेक्निक सीखो कि किस तरीके से ट्रेनिंग किया जाता है, और लोगों को देखकर हैवी वेट उठाने के चक्कर में मत रहना, उससे तुमको साइड इफेक्ट होगा। जिम जाके अगर तुम प्रॉपर तरीके से लोड उठाते हो, जाके तुरंत इतना हैवी नहीं उठाना है, बिकॉज यार हर किसी का स्ट्रेंथ अलग होता है, तुम किसी और को कॉपी नहीं कर सकते हो।
तो जाके सबसे पहले टेक्निक सीखो एंड उतना ही वेट उठाना जिसमें तुम 8 से 12 रेप्स लगा पाओ। अगर 8 से कम रेप्स लग रहा है मतलब वेट तुम्हारे लिए भारी है, एंड अगर 12 से ज्यादा रेप्स लग रहा है मतलब वेट तुम्हारे लिए हल्का है। तो इस तरीके से तुम वेट का सिलेक्शन करो, तुमको बहुत फायदा होगा। जिम नहीं जा सकते हो तो घर पर बॉडी वेट ट्रेनिंग करो, जैसे कि मैं करता था। मैं करता था pull ups, push ups, lunges, mountain climbers, फिर प्लैंक, फिर तुम्हारा स्क्वाट जंप्स, फिर वेटेड बैग लेके रनिंग करता था, स्प्रिंटिंग करता था, तो ये सब करता था। तो ये सब आप भी करो। घर में आप अच्छा खासा वेट ट्रेनिंग कर सकते हो, अपना बोन डेंसिटी को इंप्रूव कर सकते हो, बॉडी मसल मास चढ़ाओ, ठीक है, बहुत ज्यादा फायदा होगा तुमको। तो ये सब मेन रीजंस है जिसके वजह से तुम्हारा height growth नहीं हो रहा है। सबसे पहले इसको ठीक करो, उसके बाद मैं तुमको और भी अच्छा अच्छा टिप्स दूंगा जो यार तहलका मचाने वाला है, ठीक है। चैनल को अभी सब्सक्राइब करो एंड अगर चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब अभी करना, बिकॉज ये चैनल स्पेशली height growth के लिए, ठीक है। तो वीडियो को एंड करना चाहता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until please bye, take care, love you all.